नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy study point पर। तो देखिए, हम Rajasthan Police 2020 में पूछे हुए कंप्यूटर के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे। तो अभी तक हम टोटल चार पार्ट को डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें अभी तक हम टोटल 110 क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम Part-5 में 111 से लेकर के 135 नंबर के जो क्वेश्चंस हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो इसके पहले के चार पार्ट यदि अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, विंडोज़ 10 किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? तो देखिए, जो विंडोज़ 10 है उसको 2015 में लॉन्च किया गया था। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रन कमांड विंडो को लॉन्च करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो देखिए, रन कमांड विंडो को लॉन्च करने की जो शॉर्टकट कुंजी है वो विंडोज़ की प्लस are है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। रन कमांड विंडो को लॉन्च करने की जो शॉर्टकट कुंजी है वो विंडोज़ की प्लस are होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ड दस्तावेज में प्रिंट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कमांड का उपयोग किया जाता है? तो देखिए, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने की जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो कंट्रोल प्लस पी होती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में परिवर्तन पूर्ववर्त या अंडू करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो देखिए, यदि हमें अंडू करना है तो अंडू करने की जो शॉर्टकट की होती है वो कंट्रोल प्लस जेड होती है। और यदि हमें वापस रीडू करना हो तो रीडू करने की जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो कंट्रोल प्लस वाई होती है। तो यहाँ पर हमें अंडू करने की शॉर्टकट कुंजी पूछी है तो वो होती है control plus Z. First option जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोलने की शॉर्टकट कुंजी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए, यदि हमें नया डॉक्यूमेंट ओपन करना है तो उसकी जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो कंट्रोल प्लस एन होती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में शीर्ष पर जाने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो देखिए, यदि हमें किसी डॉक्यूमेंट की लाइन के स्टार्टिंग में कर्सर को लेके जाना हो तो उसकी जो शॉर्टकट की होती है वो होम होती है। लेकिन यदि हमें डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग में या जो डॉक्यूमेंट है उसके शीर्ष पर यदि हमें कर्सर को लेके जाना है तो उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस होम। ध्यान रखना, यदि लाइन के शुरुआत में लेके जाना हो तो केवल होम प्रेस करते हैं और डॉक्यूमेंट के स्टार्ट में लेके जाना हो तो उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस होम। ऐसे यदि किसी पंक्ति के अंत में कर्सर को लेके जाना हो तो एंड की प्रेस करते हैं और यदि दस्तावेज के अंत में लेके जाना हो तो उसकी होती है कंट्रोल प्लस एंड। तो यहाँ हमें डॉक्यूमेंट के टॉप पर या शीर्ष पर यदि कर्सर को लेके जाना है तो उसकी शॉर्टकट की है वो होगी कंट्रोल प्लस होम। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में सिलेक्टेड टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यदि देखिए हमें सिलेक्टेड टेक्स्ट को कॉपी करना है तो उसकी जो शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल प्लस सी। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि हमें कॉपी के बजाय कट करना होता तो हम कंट्रोल प्लस एक्स करते और कट या कॉपी किए हुए टेक्स्ट को यदि हमें पेस्ट करना है तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस we का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में वर्तनी जांच यानी कि स्पेलिंग चेक शुरू करने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? तो देखिए एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करने की जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो एफ सेवन होती है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल में क्लिप बोर्ड पर सामग्री पेस्ट करने वाली शॉर्टकट कुंजी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए क्लिप बोर्ड पर सामग्री पेस्ट करने वाली जो शॉर्टकट कुंजी है वो कंट्रोल प्लस वी है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी हमने देखा था यदि हमें कॉपी करना है तो उसकी जो शॉर्टकट की होती है वो कंट्रोल प्लस सी होती है और यदि हमें कट करना हो तो उसकी होती है कंट्रोल प्लस एक्स। कॉपी करना हो तो कंट्रोल प्लस सी और कट करना हो तो कंट्रोल प्लस एक्स। और कट या कॉपी किए हुए जो टेक्स्ट हैं उनको यदि हमें पेस्ट करना है तो उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वी. अगला देखिए, सम कॉलम्स की फॉर्मेटिंग को विषम कॉलम से भिन्न दर्शाने के लिए एम एस वर्ड में किस उपयोग विकल्प का उपयोग किया जाता है? तो देखिए यदि हमें कॉलम्स को दूसरे कॉलम से अलग दिखाना हो तो उसके लिए हम बैंडेड कॉलम का यूज करते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि बैंडेड कॉलम का यूज करके हम सम कॉलम्स की फॉर्मेटिंग को विषम कॉलम से भिन्न दर्शा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पैराग्राफ के प्रारंभ में दीर्घाक्षर यानी कि कैपिटल लेटर बनाने के लिए एम एस वर्ड में का उपयोग किया जाता है। तो देखिए यदि हमें पैराग्राफ के स्टार्टिंग में अक्षर को बड़ा बनाना है तो उसके लिए हम इंसर्ट मेन्यू में जाके ड्रॉप कैप को यूज कर सकते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपने देखा होगा डॉक्टर जो दवाई लिखता है उस स्लिप पर आर काफ़ी बड़ा होता है और फिर एक्स लिखा होता है, तो यही ड्रॉप कैप है। तो यदि हमें जो पैराग्राफ है उसके स्टार्टिंग के अक्षर को कैपिटल लेटर या बहुत बड़े अक्षर में बनाना है तो इंसर्ट मेन्यू में जाके ड्रॉप कैप कमांड का यूज हम कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व कुंजी का प्रयोग करने से कौन सा डायलॉग बॉक्स खुलता है? तो देखिए एम एस वर्ड में यदि हम एफ ट्वेल्व कुंजी को प्रेस करते हैं तो सेव एज डायलॉग बॉक्स खुलता है। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में इंसर्ट मेन्यू का उपयोग करने करके निम्नलिखित में से किसे प्रविष्ट नहीं किया जा सकता? तो देखिए इंसर्ट मेन्यू में इनमें से कौन सा ऑप्शन नहीं होगा ये हमें बताना है। तो देखिए इंसर्ट मेन्यू से हम टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, आकृतियाँ यानी कि शेप्स को इंसर्ट कर सकते हैं, शीर्ष लेख यानी कि हेडर और फुटर जो है वो भी इंसर्ट मेन्यू से हम इंसर्ट करते हैं। लेकिन देखिए जो लाइन स्पेसिंग है उसको इंसर्ट मेन्यू से प्रविष्ट नहीं किया जा सकता। जो लाइन स्पेसिंग है वो पैराग्राफ कमांड में हमें मिलती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि लाइन स्पेसिंग को जो है हम इंसर्ट मेन्यू का यूज करके इंसर्ट नहीं कर सकते। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में पेज की विषय सामग्री की पृष्ठभूमि में आभासी पास्ट यानी कि घोस्ट टेक्स्ट को सम्मिलित करने के लिए का उपयोग किया जाता है। तो देखिए डॉक्यूमेंट्स में आपने देखा होगा हल्का सा पेज के ऊपर जो बैक साइड में लिखा होता है, टेक्स्ट के पीछे हमें दिखाई देता है, वो वाटरमार्क होता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि एम एस वर्ड में पेज की विषय सामग्री की पृष्ठभूमि में आभासी पास्ट सम्मिलित करने के लिए हाइपर लिंक सॉरी वाटरमार्क का प्रयोग किया जाता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में कौन सा विकल्प एक तालिका में एक सेल को कई सेल्स में विभाजित करता है? तो देखिए एक सेल को कई सेल्स में विभाजित करना जो है वो स्प्लिट सेल्स कहलाता है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यदि एक से अधिक सेल्स को यदि हमें जोड़ना हो तो वो मर्ज सेल्स होता है, लेकिन यदि एक सेल को कई सेल्स में हमें डिवाइड करना है तो उसे हम स्प्लिट सेल्स के नाम से जानते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आपको एक तालिका में दो या अधिक सेल्स को सम्मिलित करने यानी कि कंबाइन करने की सुविधा देता है? तो देखिए एक से अधिक सेल्स को कंबाइन करने की जो सुविधा है वो मर्ज सेल्स से हम कर सकते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि एक से अधिक सेल्स को यदि हमें कंबाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, मर्ज सेल्स का प्रयोग करेंगे या सेलों को मर्ज करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड के उपयोग द्वारा इनमें से कौन सी गतिविधि सबसे उचित प्रकार से की जा सकती है? तो देखिए जो एम एस वर्ड है उसको हम लिखने के लिए इसका यूज करते हैं, तो रिपोर्ट लिखने के लिए हम एम एस वर्ड का उपयोग करेंगे। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। जबकि जो डेटाबेस मेंटेन करना है तो उसके लिए हम D B M S software use करेंगे। वेबसाइट बनाने के लिए इसका यूज नहीं होता, और इंटरनेट कनेक्ट के लिए ब्राउज़र की आवश्यकता होती है, ना कि एम एस वर्ड की। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड 2016 में चुने गए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए बटन टैब में पाया जाता है। तो देखिए, यदि हमें सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो जो बोल्ड जो की है या कमांड है वो हमें होम की में मिलेगी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि होम टैब को हम दबाएंगे और होम टैब को प्रेस करने पर वहाँ पे हमें बोल्ड कमांड मिलेगी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एम एस वर्ड 2016 में चुने गए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए जो बटन है वो होम टैब में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट पर आकर पूर्व निर्धारित स्वरूपण सेट करने, रंग इत्यादि का प्रयोग करने के लिए किसका उपयोग किया जा सकता है? तो स्टाइल्स का यूज हम करते हैं। सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फॉरवर्ड और बैक आइकन एमएस वर्ड के व्यू में पृष्ठों के माध्यम से स्क्रॉल करने के लिए प्रकट होते हैं। तो देखिए, रीड मोड में जो व्यू रीड मोड व्यू होता है उसमें पृष्ठों के माध्यम से स्क्रॉल करने के लिए जो फॉरवर्ड और बैक आइकन है वो प्रकट होते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि फॉरवर्ड और जो बैक आइकन है वो एम एस वर्ड में रीड मोड व्यू में पृष्ठों के माध्यम से स्क्रॉल करने के लिए प्रकट होते हैं, फॉरवर्ड और बैक आइकन। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट 100% तक जोड़ने वाले प्रतिशत दर्शाता है? तो देखिए, आपने पाई चार्ट में देखा होगा कि विभिन्न प्रकार को हम जो 100% होता है उसके अनुपात में हम इनको डिवाइड कर देते हैं। जैसे मान लो इसको 10%, 50%, 5%, तो इनका जो टोटल होता है वो कितना होता है, 100% होता है। या 100% को हम डिवाइड करते हैं कौन से चार्ट में, पाई चार्ट में। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो देखिए सेम वही क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2010 में एक गोलाकार आकार का चार्ट जिसे संख्यात्मक अनुपात का वर्णन करने के लिए स्लाइस में विभाजित किया गया है, तो वो कौन सा होता है, पाई चार्ट होता है। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट बिंदुओं को जोड़कर रुझानों की एक श्रृंखला को चित्रित करता है? तो देखिए विभिन्न बिंदुओं को जोड़कर जो ग्राफ होता है वो कौन सा होता है, लाइन चार्ट ग्राफ होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें हम विभिन्न प्रकार की लाइनों को जोड़कर ग्राफ बनाते हैं तो वो लाइन चार्ट ग्राफ कहलाता है। अगला देखिए, एम एस एक्सेल में कट फंक्शन निष्पादित करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जो सिलेक्टेड टेक्स्ट या जो भी कुछ है उसको यदि हमें कट करना हो तो उसकी जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो कंट्रोल प्लस एक्स होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि कट फंक्शन को निष्पादित करने की जो शॉर्टकट कुंजी होती है वो कंट्रोल प्लस एक्स होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, एम एस एक्सेल 2016 में निम्नलिखित में से किस मेन्यू में मार्जिन्स और ओरिएंटेशन विकल्पों को चुना जा सकता है? तो देखिए एम एस एक्सेल 2016 में जो मार्जिन्स और ओरिएंटेशन जो विकल्प हैं ये दोनों ही पेज लेआउट में मिलते हैं। मार्जिन्स और ओरिएंटेशन ये दोनों ही जो ऑप्शन है वो हमें पेज लेआउट व्यू में मिलेंगे। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, तो ठीक है दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, thank you.